Hlo dosto, मैं हूं Mohit Sharma और आप देख रहे हैं art Guru Mohit Sharma YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा ये पीछे वाली पेंटिंग्स जो हम mandala art के द्वारा बना रहे थे, wall painting है। तो इस तरह की wall painting आप भी ट्राई कर सकते हैं अपने घर पे। तो काफ़ी क्रिएटिव और बहुत ही सुंदर लगती है। आपको सिर्फ इसमें एक ही कलर चाहिए, कोई सा भी कलर आप यूज़ कर सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है। अगर आप चैनल पर नए आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो अगर video achi lage तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना, नीचे कमेंट करके जरूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी। तो चलिए देखते हैं आज की वीडियो कंप्लीट करते हैं इसको पूरी तरीके से। तो आज इस वीडियो में देखेंगे आपको इस तरह की wall painting बनाने के लिए क्या कुछ करना पड़ता है। तो पूरी वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, होप आपको video achi लगेगी। अगर video achi लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना आपको कैसी लगी। तो पिछले एपिसोड में आपने देखा था ये हमने किस तरह से बनाया था। अगर आपने ये वाली वीडियो नहीं देखी, इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं। वीडियो के एंड में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं इसका फर्स्ट पार्ट किस तरह से हमने पूरा peacock यहाँ पे कंप्लीट किया था। अब आगे को इसके और कंप्लीट करते हैं, नीचे को इसके पंख बनाएंगे, किस तरह से पूरे पंख क्रिएट करते हैं वो चीज़ यहाँ पे देखने के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है ये वीडियो। तो अगर आप पूरी वीडियो ये देखते हैं तो आपको भी इस तरह की wall painting बनाने में काफ़ी आसानी हो जाएगी और आप भी क्रिएट कर पाएंगे इस तरह की beautiful painting अपने वॉल पे। तो ज़रूर से देखिए इस वीडियो को लास्ट तक। और हम इस पंख को अब आगे बढ़ाते हैं। जो भी हमारा एरिया है, आपकी वॉल आप डिसाइड कर सकते हैं कौन सी वॉल पे आपको बनानी है। किसी भी वॉल पे ये आप ट्राई कर सकते हैं और बना सकते हैं। तो यहाँ पे एक फ्लो ले लेते हैं हाथ में, आपको जो उसके पंखों में जो फ्लो होता है वो चीज़ आप यहाँ पे क्रिएट करेंगे और उसी के अनुसार यहाँ पे आप आपकी जो लाइनिंग है उसी की तरह से ड्रॉ करेंगे। और यहाँ पे पंख का जो बीच वाला हिस्सा होता है वो मैंने यहाँ पे बना लिया है, तो उसको आप इस तरीके से बना सकते हैं। तो इसमें आप डिफरेंट टाइप के डिज़ाइंस दे सकते हैं जो भी आपके मन में है, या फिर कहीं से भी देख के आप जो भी डिज़ाइन आपको पसंद है वो डिज़ाइन यहाँ पे दे सकते हैं, या फिर आप इस वीडियो में देख के डिज़ाइनिंग आप कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा डिज़ाइनिंग दिया है मैंने, तो आप इसको देख के अपनी वॉल पे यहाँ पे ज़रूर बना सकते हैं। तो इस तरीके से आपको ब्रश को चलाना है, आप यहाँ पे सीख सकते हैं किस तरह से आपको ब्रश को चलाना है। तो ब्रश के बाल थोड़े से लंबे होने चाहिए आपके, ताकि जब आप अपनी वॉल पे उसको चलाएं, रब करें तो काफ़ी स्मूथली वो यहाँ पे लाइनिंग क्रिएट कर पाए। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, थोड़े से लंबे बालों वाला ब्रश ले लीजिए। तो यहाँ पे मैं राउंड ब्रश यूज़ कर रहा हूँ और एक्रेलिक कलर का यहाँ पे ब्लैक कलर यूज़ कर रहा हूँ।
तो यहाँ पे हम इसमें और भी क्रिएट कर सकते हैं, इसमें अलग-अलग कलर्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो अलग-अलग पंख हैं, एक-एक जो पंख है उसमें अलग-अलग कलर्स भी दे सकते हैं। अगर आपको थोड़ा सा कलरफुल बनाना है तो यहाँ पे मैंने ब्लैक एंड वाइट बनाया पूरा, तो ब्लैक एंड वाइट भी काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे किस तरह से मैं पूरा डिज़ाइनिंग कर रहा हूँ। एक एक पंख में जो जो आप एक एक अलग-अलग जो पंख बनाएंगे उसमें अलग-अलग डिज़ाइनिंग कर सकते हैं काफ़ी अच्छी तरीके से। और यहाँ पे आप डिज़ाइनिंग देख सकते हैं और सीख सकते हैं किस तरह से आपको डिज़ाइनिंग करनी है और कितना ब्लैक यहाँ पे करना है आपको। आपको हर पंख में पूरा ब्लैक नहीं करना है। अगर आप पूरा ब्लैक कर देते हैं तो उसमें जो लाइट और शेड है वो यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा और आपकी जो पेंटिंग्स है वो इतनी अच्छी नहीं लगेगी देखने में। तो यहाँ पे आपको ये सीखना है कि आपको कहाँ पे ज़्यादा वाइट छोड़ना है, कहाँ आपको ज़्यादा ब्लैक करना है और कहाँ पे इसका जो कॉम्बिनेशन है वो इक्वल रखना है। तो यहाँ पे भी आपको सिर्फ जो शेडिंग टेक्निक होती है, आपको लाइट, हाईलाइट और मिडिल टोन, सारी टोन्स यहाँ पे यूज़ करनी पड़ती हैं, तभी आपका जो ये मंडल आर्ट है ये थ्री डी लगेगा। तो wall painting इसमें जब हम करेंगे तो अभी हम इसमें फ़िलहाल ऊपर ऊपर से जो कर रहे हैं और बाद में इसकी हम शेडो लगाएंगे, तो ताकि ये पेंटिंग जब उभर के आएगी तो शेडो लगानी बहुत ज़रूरी है। अगर आप शेडो लगा सकते हैं तभी आप लगाइएगा, अदरवाइज़ आप इसको ख़राब कर लेंगे। तो इसी तरीके से अगर आप बनाते हैं तो, तो भी ये काफ़ी अच्छी लगती है। तो मैं यहाँ पे शेडो लगाऊंगा, तो उसके बाद आप यहाँ पे पूरी पेंटिंग्स देखना, लास्ट में आपको देखने को मिलेगी। काफ़ी सुंदर पेंटिंग्स यहाँ पे निकल के आएगी शेडो के बाद। तो शेडो लगाने से क्या फ़ायदा होता है कि ये उभर के आएगा ऊपर को, थ्री डी शेप्स में लगेगा आपको। तो यहाँ पे आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डिजाइंस देख सकते हैं। तो इसकी एक इम्पोर्टेंट चीज़ होती है डिजाइनिंग, आपको डिजाइनिंग किस तरह से करनी है और कौन-कौन से डिज़ाइन आप यहाँ पे बना सकते हैं वो चीज़ यहाँ पे देख सकते हैं। मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे आपको समझाया हुआ है और बहुत ही स्लोली यहाँ पे दिखाया है आपको। रियल टाइम वीडियोस है ये, अगर आप देखते हैं तो इसको सीख पाएंगे किस तरह से आपको ब्रश चलाना है और किस तरह से लाइनिंग क्रिएट करनी है। तो लाइन आपकी प्रॉपरली बहुत अच्छी होनी चाहिए, शार्प होनी चाहिए और स्मूथ होनी चाहिए, तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है इस वीडियो, इस जो आर्ट है ये वाली मंडल आर्ट, इसमें लाइनिंग की आपकी क्रिएशन देखते हैं किस तरह से आपको आपने लाइन क्रिएट की है, कितनी किस तरह से उसमें स्मूथनेस है, किस तरह से उसमें फ्लो है, तो वो चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। और आप भी इस तरीके से घर पे अपनी वॉल पे ज़रूर से ट्राई कीजिए। इसमें कोई ज़्यादा कलर भी यूज़ नहीं है, आपको कहीं पे भी मिल जाएगा ब्लैक कलर।
तो आप यूज कर सकते हैं ज़रूर से इस वीडियो, इस पेंटिंग्स को। तो फेदर के नए नए डिज़ाइन यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरह से क्रिएशन करना है आपको नए नए डिज़ाइंस में। आपको हर फेदर जो बिल्कुल ब्लैक नहीं करना है। अब आप देख सकते हैं पूरी वीडियो कंप्लीट हो चुकी है, पूरी पेंटिंग्स कंप्लीट हो चुकी है। तो मैंने यहाँ पे शैडो लगा ली है। अब आप देख के बताइएगा कि किस तरह से ये पूरी पेंटिंग्स लग रही हैं आपको। तो इसका फर्स्ट पार्ट ज़रूर देख लीजिएगा, मैंने ऊपर उसमें बताया किस तरह से आप peacock बना सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। तो होप आपने वीडियो काफ़ी इंजॉय करी होगी और काफ़ी अच्छी लगी होगी आपको। आप भी होप ट्राई ज़रूर करेंगे एक बार इस वीडियो, इस पेंटिंग्स को अपने वॉल पे। तो मिलते हैं इसी तरह की नई वीडियोस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।